जय श्री कृष्णा दोस्तों, July 2024 में अंक ज्योतिष आप सभी के लिए क्या पूर्वानुमान दे रहा है? July के इस मंथ में आपके जीवन के किस क्षेत्र में चैलेंजेस हैं और किस क्षेत्र में खुशियां आपके दरवाजे पर दस्तक देने आ रही हैं, आइए डिटेल में इसकी चर्चा करते हैं। साल 2024 आठ का अंक पूरे वर्ष शनि की एनर्जी आपके साथ रहेगी। July का ये मंथ सूर्य राशि आपकी कर्क है, चंद्रमा की एनर्जी से इस मंथ आप प्रभावित रहेंगे, तो पारिवारिक संबंधों के लिए ये समय आप सबके लिए अच्छा रहने वाला है। हालांकि 21 July के बाद सूर्यदेव भी अपना प्रभाव बढ़ा देंगे, जिस कारण आप में कॉन्फिडेंस लेवल तो देखने को मिलेगा ही, साथ ही सरकारी क्षेत्र से जुड़े कामों में आपको सफलता प्राप्त होगी। स्टूडेंट्स अगर प्रतियोगी परीक्षा की तैयारी कर रहे हैं तो कड़ी मेहनत करें, सफलता पाने के चांसेस आपके बन रहे हैं। स्टूडेंट्स के लिए इस समय काफी अच्छा रहने वाला है। इस मंथ कला के क्षेत्र में आपका रुझान काफी बढ़ सकता है। July 2024 के इस मंथ में आप सभी एक से नौ अंक वालों का पर्सनल नंबर निकल कर आता है 15 का अंक, जो कि सूर्य और बुध से मिलकर बना है, ये शुक्र का अंक। July का ये मंथ आपके लिए काफी उत्साहवर्धक रहने वाला है। हाँ, थोड़ी बहुत पर्सनल लाइफ में प्रॉब्लम रह सकती है, वो भी आपकी इगोस्टिक नेचर के कारण। इस मंथ आपकी यात्राएं भी काफी हो सकती हैं, अब वो चाहे आपकी बिजनेस ट्रिप हो या फिर फैमिली के साथ आउटिंग। फाइनेंशियली आप अच्छा ग्रो करेंगे, धन लाभ बना रहेगा, कैश फ्लो अच्छा रहेगा। समय अच्छा है, उसको पूरा यूटिलाइज करें। स्वास्थ्य की बात करें तो मौसमी परिवर्तन आपको परेशान कर सकता है। जो हार्ट पेशेंट्स हैं वो अपना खास ख्याल रखें। हालांकि अलग-अलग मूलांक वालों पर इस मंथ भी अलग-अलग ही कम या ज्यादा इसका प्रभाव देखने को मिलेगा। तो बात अगर Mulank 1 की कर ली जाए तो जिनका भी जन्म किसी भी महीने की 1, 10, 19 या फिर 28 तारीख को हुआ है तो उनका मूलांक बनता है 1। जिनका भी मूलांक या फिर भाग्यांक 1 का अंक है तो उसके लिए इस July के मंथ में पर्सनल नंबर निकल कर आता है 16 का अंक, यानी केतु की एनर्जी। यानी July के इस मंथ में अंक 1 वालों पर 1, 6, 7 और 8 के अंकों का मिला-जुला प्रभाव देखने को मिलेगा। July के इस मंथ में अंक 1 वालों को काफी उतार चढ़ाव के बाद अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इस मंथ आपको भावनात्मक रूप से स्वयं को मजबूत करना है। आपको सिर्फ और सिर्फ अपने आप पर ही ट्रस्ट बनाए रखना है। जितना संभव हो सके दूसरों से किसी भी प्रकार की उम्मीद ना लगा कर रखें, क्योंकि आप जिनके भरोसे अपना काम छोड़ेंगे, जिन पर भी जरूरत से ज़्यादा विश्वास जताएंगे, वही समय आने पर आपके काम नहीं आएंगे। हो सकता है आपको धोखा मिले, जिस कारण आप इमोशनली हर्ट हो सकते हैं। अगर आप प्रैक्टिकल होकर काम करेंगे, व्यवहारिक रूप से डिसीजन लेंगे, तो ज़रूर आप अपने काम में सफल होंगे।
इस मंथ आपको आत्मनिर्भर रहना है, सिर्फ और सिर्फ अपने ऊपर ही ट्रस्ट करना है और अपने ऊपर ही डिपेंड रहना है। अपने सारे काम स्वयं करने हैं, अपने सारे डिसीजंस प्रैक्टिकल माइंड से लेने हैं। भावुकता में आकर कोई भी डिसीजन नहीं लेना है और कोई भी काम नहीं करना है। कहीं किसी पेपर पर, डॉक्यूमेंट पर दस्तखत बिना सोचे समझे, बिना पेपर पढ़े बिल्कुल भी नहीं करने हैं। आपको ये खास तौर से सलाह दी जाती है कि पूरी सावधानी के साथ पूरे दस्तावेज पढ़ने के बाद, पूरी तरह से चेक करने के बाद ही सिग्नेचर करें। कोई इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं तो बहुत ही सोच विचार कर, किसी के कहने में आकर नहीं बल्कि एक्सपर्ट की सलाह लेकर कोई इन्वेस्टमेंट करें। बात अगर आपके वर्क प्लेस की कर ली जाए तो वहां भी आपके लिए समस्याएं देखने को मिलेंगी, आपके लिए चैलेंजेस रहेंगे। आसान से आसान काम में भी आपको कड़ी मेहनत करनी पड़ सकती है। आपके गुप्त शत्रु बढ़ सकते हैं। आपके काम और आपके परिवार के बीच हो सकता है आप बैलेंस ना बना पाएं, जिस कारण आपके परिवारजन, आपके फैमिली मेंबर्स, आपके मित्र आपसे नाराज हो जाएं। आपके प्रेम संबंध में कोई गलतफहमी भी आ सकती है। वर्क प्लेस पर आपके काम का स्ट्रेस तो बढ़ेगा ही और उसका तनाव आपके व्यवहार में भी देखने को मिलेगा। आपके अंदर एग्रेशन बढ़ जाएगी। आपके पर्सनल रिलेशन पर इसका खराब असर देखने को मिल सकता है। हाँ, आपके कैश फ्लो में कोई दिक्कत नहीं होगी, लेकिन ओवर बजट होकर खर्चा किया तो फाइनेंशियल क्राइसिस भी बढ़ सकते हैं। इसीलिए आपको इस मंथ सोच समझ कर खर्चा करने हैं। देखिए, एक का अंक सूर्य का है। सूर्य अहंकार को, अधिकार को, शक्ति को, सत्ता को दर्शाता है और शुक्र प्रेम, सौंदर्य, आनंद का प्रतीक है। अंक एक वालों को अपनी कामुकता पर भी कंट्रोल रखना होगा। भोग और अति भोग में अंतर को समझना होगा, वरना इस मंथ बदनामी का कारण भी ये बन सकता है। आपके विरोधी आपको नीचा दिखाने की फ्राक में हमेशा रहते हैं, इसीलिए थोड़ा सावधान रहें, क्योंकि इस मंथ आपको अपनों का भी सपोर्ट नहीं मिलेगा, जिस कारण आप प्रॉब्लम में पड़ सकते हैं। व्यर्थ की परेशानियों को सुलझाने में ही अपना समय आप गंवा सकते हैं। कुल मिलाकर देखा जाए तो July के इस मंथ में आपको अपने आसपास के लोगों से ही सतर्क रहना है। धोखा आपको कहीं से भी, किसी से भी मिल सकता है, अब वो चाहे आपका वर्क प्लेस हो या फिर आपके पर्सनल रिलेशंस। हाँ, एक बात तय है कि इन सब के बावजूद आपकी इंटरनल ग्रोथ अच्छी हो जाएगी, आपको सही गलत की पहचान हो जाएगी, आपको अपने पराई की पहचान हो जाएगी। बिजनेस क्लास जो इवेंट्स के काम से, नेटवर्किंग के काम से जुड़े हैं, वे अपने काम में अच्छा करेंगे। सेहत के मामले में आप थोड़ा अपना ध्यान रखें। मौसमी परिवर्तन आपको परेशान कर सकते हैं। मानसिक तनाव के कारण भी आप बीमार पड़ सकते हैं। आप अंक एक वाले लोग, एग्रेशन आप लोगों में बहुत ज़्यादा होता है, इसीलिए इम्पेशंस भी हो जाते हैं।
लाइफ में कुछ बड़ा अचीव करने की इच्छा भी रखते हैं। छोटे मोटे कामों में आप हाथ बिल्कुल भी नहीं डालते हैं, जिस कारण आप फिजिकल एक्टिविटीज से भी दूर भागते हैं, क्योंकि आपको लगता है कि आप इन सब के लिए नहीं बने हैं। आपके ख्वाब ऊंचे ऊंचे हैं, बड़े हैं, आपकी लीडरशिप क्वालिटी भी ज़बरदस्त है, जिस कारण आप ऊंचे पद पर अपना वर्चस्व चाहते हैं। आपके साथ एक और कमज़ोर पक्ष यहाँ निकल कर आता है कि आपको अपनी तारीफ बहुत पसंद है, जिस कारण चापलूस लोग आपके मित्र के रूप में आपके आसपास ज़्यादा नजर आते हैं। आप अपने कामों के लिए अपने इन्हीं शुभचिंतकों पर डिपेंड भी रहते हैं। और July के इस मंथ में आपके लिए समस्या भी यहीं आनी है। अच्छा होगा अपने आंख कान खुले रखें, जिस जितना ज़्यादा संभव हो अपनी प्लानिंग्स के बारे में किसी से भी कुछ भी डिस्कस ना करें। अपने छोटे बड़े सभी काम स्वयं करने की कोशिश करें ताकि आप कोई परेशानी में ही ना पड़ें। आपका ज़रूरत से ज़्यादा उदार होना, खर्चीला स्वभाव होना आपको मुसीबत में डाल सकता है। वैसे आप लोग क्रिएटिव फील्ड में भी बहुत अच्छा करते हैं, किसी ना किसी कला के क्षेत्र में आपका रुझान अवश्य रहता है। July के इस मंथ में आप ऑकल्ट, रिसर्च, पराविज्ञान व आध्यात्म की ओर भी आप विशेष झुकाव रखेंगे। जो अंक एक वाले इससे रिलेटेड फील्ड में हैं उनके लिए इस काम में काफ़ी अच्छी प्रोग्रेस देखने को मिलेगी। आपको यात्राएं करने का भी मौका मिलेगा और ये यात्राएं आपके लिए लाभकारी ही साबित होंगी। जो अंक एक वाले अभी तक सिंगल हैं, किसी प्रेम प्रसंग में पड़ते हैं तो अपने आंख कान नाक खुले रखें। अच्छा होगा कि ऐसे किसी प्रेम प्रसंग में ना पड़ें, क्योंकि धोखा मिलने के भी चांसेस हैं, या फिर किसी कारणवश गलतफहमी के कारण रिश्ता समाप्त होने की स्थिति में भी आ सकता है। उपाय के तौर पर आपको करना यही है कि महिलाओं का सम्मान करें और घर के महिलाओं को उपहार देते रहें, वृद्ध महिलाओं की सेवा करते रहें, उनका आशीर्वाद लेते रहें, उनके अस्वस्थ होने पर अपने हाथों से उनकी सेवा करें। अंक एक के बारे में अगर आप डिटेल में जानना चाहते हैं, अपने जन्म के दिन के बारे में गहराई से जानना चाहते हैं, तो अंक एक पर बनी मेरे ये दोनों वीडियोस अवश्य देखेगा। इनके लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। आप 10 तारीख को जन्मे हैं, 19 को जन्मे हैं या फिर 28 तारीख को जन्मे हैं, ईश्वर ने आपको 10, 19 या फिर 28 के अंक के साथ ही क्यों पैदा किया है, आपकी डेस्टिनी क्या है, इन सब की डिटेल में जानकारी आपको मेरी इन वीडियोस में अवश्य जानने को मिलेगी। अब आप चाहे 1 फरवरी को जन्मे हैं, 10 मार्च को जन्मे हैं, 19 अप्रैल को जन्मे हैं या फिर 28 जून को जन्मे हैं, आपको अपने कैरियर का चुनाव कैसे करना चाहिए, इन वीडियोस को देखेंगे तो आपको आपकी लाइफ का चैप्टर समझने में आसानी होगी, आपका विजन क्लियर होगा। इन सभी वीडियोस को आप मेरे Numerology के दूसरे चैनल पर देख सकते हैं।
तो कितना कनेक्ट हो पाए हैं मेरी इस वीडियो के साथ, कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। अगर आप अपने बारे में और भी अधिक जानकारी चाहते हैं और भी गहराई से जानना चाहते हैं अपने आप को, तो मेरे साथ जुड़े रहिए। मेरे चैनल को अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगती है तो आगे शेयर करना भी बिल्कुल मत भूलिएगा। हाँ, अगर आप मुझसे Personal Consultation चाहते हैं, अपनी समस्याओं का निदान पाना चाहते हैं, तो वो पेड हैं। आप उसके लिए मुझसे व्हाट्सएप पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप मुझसे Instagram पर जुड़ सकते हैं। मैं R Rumi अभी आप सबसे विदा लेना चाहूँगी। जय श्री कृष्णा दोस्तों।